सबा की कैराना लोकसबा सीट से प्रत्याशी इकरा हसन ने आज कलेक्ट्रेट पहुच कर अपना नामांगकन दाखिल किया उन्होंने कहा कि कम उम्र में पार्टी द्वारा उन पर जो विश्वास किया गया है वो उस पर खरा उतरेंगी और बुनियादी समस्याओं का समाधान करने का प्रयास करेंगी आजकल एक ट्रेट परिसर में काफी सुरक्षा व्यवस्था कि भी इचे समाजवादी पार्टी की कैराना लोकसबा सीट से उम्मीदवार इकरा हसन ने अपना नामांकन दाखिल कर दिया नामांकन के समय पुलिस ने लाल टोपी पहने हुए लोगों को अंदर जाने से रोक दिया प्रशाशन का क्याना था कि किसी भी पार्टी का कोई भी प्रतीक चिन अंदर नहीं जाएगा इस दोरान इकरा हसन ने कहा कि सरकार जनता को केवल मुफ्त के राशन के बदले निकम्मा बनाना चाहती है जिससे हमारे देश की जीडिपी और विकास धर काफी गिर जाएगी उन्होंने कहा कि जो 400 पार का नारा बीजेपी लगा रही है उसका मकसद सम्विधान के साथ में छेर चार करने का है जिसका पहले भी प्रयास किया गया है उन्होंने कहा कि वो जनता की बुनियादी समस्याओं को लेकर चुनाव लड़ रही है उन्होंने कहा कि वो जन्ता की बुनियादी समस्याओं को लेकर चुनाव लड़ रही हैं चुनाव के जो मुद्दे हैं वो सभी के समक्ष हैं और सबसे पहले तो हमारे यहाँ पर जो महिलाओं के लिए सुरक्षा है इसा ने हम कर रहे हैं हम कर रहे हुं किसानों की बात हमारी पार्टी कर रही है किसानों की बाद, तो हमेशा करते हैं हमें अपनी जगह पर टल हैं और किसानों के लिए जो सरकार को लाबकारी ओजना है लाणी चाहिए थी, कि उन्हें जो देना चाहिए था वो सब देने के लिए हम आज भी हमारी मांगे वहीं तो निश्चत रूप से हम इंशाल्ला जीते हैं तो एक यंग जी यह मेरे लिए बड़े स्वभागय की बात है कि पार्टी ने का मुमर में मुझ में इतना विश्वास जताया और आज पर्चा भड़ते हुए जम्मेदारी का बहुत ऐसास हुआ तो उसी को पूरी निश्ठा से निभाने की प्रदीप चोद्री जी है उनका कहना है कि संदिया है कि सब कुछ छीन के फ्री राशन तो दिया है 80 करोड़ वो खुदी कहते है 80 करोड़ लोगों को दिया है मुझे लगता है जब तक दुबारہ अगर उनकी सरकार आई तो फिर 1.500 करोड़ वो फ्री राशन ही देंगे इस स्तर पर हमारे लोगों को ले आएंगे कि पूरूम के साहारे हम बैठ जाएंगे एकॉनमी जी डिपी सब खतम हो जाएगी हम सब सर्कार की तरफ देखेंगे राशन के लिए तो यह कोई इस से होजना हैं जो सरकार ला रही है और 400 पार के बाद सम्विधान से छेड़-छाड के लिए ही 400 पार का नारा लगाया जा रहे हैं लेकिन 400 पार से इनकी जो पर्सेंटेज है पार्लेमेंट में वो बढ़ जाएगी तो इसी वज़े से हमें लगता है कि सम्विधान के साथ जैसे अभी छेड़-छाड चल रही है 400 पार हुए तो और बड़े सतर पर छेड़-चाड चलेगी इस दोरान सपा कारिकरताओं की पुलिस के साथ जो नोग जोग हुई पुलिस ने पार्टी प्रत्याशी के साथ अंदर जा रहे लाल तोपी पहने हुए कारिकरताओं को रोग दिया लाल तोपी बहन कर कुछ कारी करता पार्टी प्रित्याशी एक्राहसन के साथ अंदर कलेक्ट्रेट में दाखिल होना चाहते थे लेकिन पुलिस ने उन्हें रोग दिया प्रशाशन का कहना था कि नामांगन के दुरान पार्टी का कोई भी प्रतीक्चिन अंदर नहीं जाएगा इस पर पार्टी के नेता सुधीर पवार का कहना था कि वो इसकी चुनाव आयोग से शिकायत करेंगे परतीनिधी करती है तो पार्टी का कोई चिन यहां अंदर नि ले जा सकते उन्हें बताया ऐसा कानून है तो उस कानून का अमने मानते हुए हमने कहा कि यदि ऐसा कुछ है तो फिर आप जाने लेकिन आगे फिर किसी और की टोपी भी नहीं लगने चाहिए जिए इसके बार पार्टी का परतीक चिन वह अंदर नहीं जा सकता नोमिनेशन करते हुए अंदर पांच लोग हो सकते हैं जब हम बाहर आगे तो चलेगे वह प्रसाचन का उनका नियम बनाया हुए तो यह गलत बात है टोपी भारतिय समाज का भारतिय पहनावय का परतीक चिन है यदि लाल लंग से कोई पार्टी को मानते है तो लाल लंग बिखना बंद कराना पड़ेगा यह बहुत गलत बात है और हम इसकी चुनावायोग में चिकायत करें हर न्यूज अपडेट के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिये हुए लिंक से जॉइन करें रोयल बुलिटिन का व लंग